हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर स्वागत है आपका pathshala by nitin sir के इस वीडियो लेक्चर में। आज हम टेंथ क्लास का चैप्टर नंबर टेंथ स्टार्ट करने वाले हैं, जो है हमारा लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन। ये चैप्टर नंबर टेंथ है और उसका लेक्चर नंबर हमारा फर्स्ट है। तो आज हम बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे, हम light के बारे में जानेंगे और हम देखेंगे रिफ्लेक्शन और लास्ट में लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन देखेंगे हम, और कुछ एग्जाम्पल्स वगैरह देखेंगे रिफ्लेक्शन के इस वीडियो लेक्चर में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो सिंपल सा उसके पहले हम देख लेते हैं ये क्या है, एक मिरर है, ठीक है, प्लेन मिरर है। इसमें आप खुद को दिखाई दे रहे हैं आपको। अगर मैं बात करूंगा इस ग्लास की, स्टील का ग्लास है, इसमें भी थोड़ा बहुत आप दिखाई दे रहे हैं कि एकदम क्लियर नहीं दिखाई दे रहा होगा आपको। और इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो इसमें आप नहीं दिखाई दे रही। तो ये कैसे हो रहा है? या बोर्ड पे देखेंगे तो बोर्ड पे जो मोबाइल का रिफ्लेक्शन है तो थोड़ा बहुत आपको कभी दिखाई दे रहा होगा, बाकी बोर्ड में आपका चेहरा आपको नहीं दिखाई देगा। ऐसा क्यों? मिरर में ही दिखाई देता है चेहरा, हमको किसी दीवार पे वॉल पे चेहरा नहीं दिखाई देता है, ऐसा क्यों? तो वो सारी चीज़ें हम आज समझेंगे। तो चलिए, light सबसे पहले हमको समझना पड़ेगा कि what is light. तो light क्या है? तो एक टाइप की एनर्जी है। It is a, it is a form of energy which enables us to see things, जो क्या हमको देखने में सहायता करती है, ठीक है। अगर आपके ला-, आसपास light नहीं होगी तो आप किसी भी चीज़ को देख नहीं पाएंगे, क्योंकि अगर किसी चीज़ को देखना है, मुझे इस मार्कर को देखना है, तो क्या पता होन-, होना चाहिए, एक तो हमारी आँख होना चाहिए, आई, और एक क्या होना चाहिए, light होना चाहिए। जैसे अगर मैं light अभी ऑफ करूँगा तो आप देख सकते हैं कि थोड़ा कम हो गया उजाला, है ना, ठीक है। जैसे ही मैं लाइट ऑन कर दूंगा तो क्या होगा, ये मार्कर और अच्छे से क्लियर दिखने लग गया। तो क्या हुआ, तो हमको ये मार्कर दिखाई क्यों देता है, आसपास की सारी चीज़ें हमको दिखाई क्यों देती है? देखो क्या होगा, जब मैं इसको देख रहा हूँ तो इस पर light इस पर स्ट्राइक कर रही है, और light जब टकरा के मेरी आंखों में आ रही है तो मेरी आंखों के अंदर रेटिना पे इसका क्या इमेज बन रही है, तो मुझे ये मार्कर दिखाई दे रहा है। या आपको मैं अभी दिखाई दे रहा हूँ, ये वाइट बोर्ड दिखाई दे रहा है, क्यों? क्योंकि अभी light है इस कारण से। आप थिएटर वगैरह में जाते हैं, कभी मूवी वगैरह सिनेमा देखने गए होंगे, तो स्टार्टिंग में जब वहाँ पर जाते हैं तो क्या रहता है, बिल्कुल अंधेरा रहता है, डार्कनेस रहती है, तो आपको कोई चीज़ दिखाई नहीं देती है। बट जैसे ही वहाँ लाइट ऑन होती है तो आपको फिर सारी चीज़ दिखाई देती है। तो मतलब क्या है, light का होना ज़रूरी है किसी चीज़ को दिखाई देने के लिए, ठीक है। तो light का एक टाइप की एनर्जी जिससे हम बहुत सारी चीज़ों को देख पाते हैं। सेकेंड, अगर मैं बात करूँगा किसकी, luminous object की, तो ये luminous object क्या होते हैं? तो luminous object वो होते हैं जिनके पास खुद का light होता है, मतलब इट्स ओवन light.
जैसे अगर मैं इलेक्ट्रिक बल्ब की बात करूँगा, क्या एग्जाम्पल, इलेक्ट्रिक बल्ब, तो उसके पास खुद खुद का light है, ठीक है। अगर मैं सन की बात करूँगा तो सन क्या है, तो उसके पास खुद का light है, ठीक है। तो जिनके पास खुद का light होता है उसको क्या बोलते हैं, luminous object बोलते हैं। सेकेंड, अगर मैं nonlumenius object की बात करूँगा तो वो क्या होगा, जिसके पास खुद का light नहीं होगा, not own light this object, ठीक है। तो उन ऑब्जेक्ट को हम क्या बोलेंगे, nonlumenius objects बोलेंगे। जैसे अगर मैं बात करता हूँ तो ये मार्कर हो गया, मैं बात करता हूँ किसकी, बुक की या हमारी, ठीक है, तो सभी क्या हो जाएंगे, सभी हो जाएंगे nonlumenius object, क्योंकि उनके पास खुद का light नहीं है। हाँ, जैसे मैं प्लानेट की बात कर सकता हूँ तो प्लानेट भी आपने पढ़े होंगे, प्लानेट के पास खुद का light नहीं होता। मून हो गया, मून के पास खुद का light नहीं है, वो सन के light से हमको दिखता है कि मून के पास भी light है, ऐसा क्लियर है। तो ये सारी चीज़ें, तो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। अब हम इससे आगे बढ़ते हैं, तो हमको पढ़ना है ray. ये कुछ टर्मिनोलॉजी है जो आपको क्लियर होना चाहिए चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले। ray क्या होता है, तो सिंपल सा अगर हम बात करेंगे तो जो light होती है वो स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है। जैसे आपको मैं एक एग्जांपल बताता हूँ, ये आपको कार्डबोर्ड दिखाई दे रहे, ठीक है, दो कार्डबोर्ड है, इसमें मैंने बीच में होल किए हुए हैं, ठीक है, दोनों में। और अगर मैं यहाँ पे इसको ऐसा रखूँगा तो मैं दिखाई दे रहा हूँ आपको, ठीक है, पर अगर मैं इसको नीचे कर लेता हूँ अब आपको नहीं दिखाई दे रहा हूँ। इसका मीनिंग क्या है, light स्ट्रेट लाइन में चलती है। देखिए अब नहीं दिखाई दे रहा हूँ और अब दिखाई दे रहा हूँ, मतलब light ray जो है वो कैसी चलेगी, स्ट्रेट लाइन में। ये हमको किसने, न्यूटन्स ने बताया था। तो light किस लाइन में चलेगी, तो स्ट्रेट लाइन में light चलती है। तो इसका जो ट्रेवलिंग पाथ होता है, light का जो ट्रेवलिंग पाथ होता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, उसी को हम बोलेंगे यहाँ पर ray. जैसे light ऐसी जा रही है, ठीक है, यहाँ से यहाँ पे, तो मैंने क्या बना दिया, एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर दी और एरो इस टाइप से करके बता दिया, या बीच में एरो इस टाइप से करके बता दिया। मतलब राइट Light ray कहाँ से कहाँ जा रही है, इस पॉइंट से इस पॉइंट पे, फर्स्ट पॉइंट से सेकेंड पॉइंट, ठीक है। तो जैसे मैं चल के यहाँ से यहाँ तक गया तो जो मेरा पाथ है, ठीक है, उसको मैं पाथ बोल देता हूँ, ray बोल देता हूँ। पर अगर light चलेगी तो उसके पाथ को हम क्या बोलेंगे, ray बोलेंगे, ठीक है। इसके बाद अगर अपन बात करते हैं किसकी, बीम ऑफ light की, तो बीम ऑफ light क्या होगा, बीम ऑफ light क्या होगा, तो बीम ऑफ light समझना, ये क्या होगा, ग्रुप ऑफ ray, है ना, कुछ ray का ग्रुप होगा। जैसे दस ray हो गई, पंद्रह ray, एक्चुअल में जो सन से ray वगैरह आती है वो हजारों लाखों ray का ग्रुप होता है, ठीक है। देखिए ray इस टाइप से जा सकती है, मान लीजिए यहाँ पे क्या है, एक बल्ब है, तो ये क्या करेगा, ग्लो कर रहा है, तो यहाँ से ray ऐसी जा सकती है, तो ये क्या हो रहा है, ये डाइवर्जिंग हो रही है। कैसी हो रही है, डाइवर्ज हो रही है, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे हम, इसका नाम रखेंगे हम डाइवर्जिंग रे। डाइवर्जिंग रे क्यों हमने नाम रखा, क्योंकि क्या हो रही है, ये यहाँ से एक पार्ट से फैल रही, तो डाइवर्जिंग रे। अगर मान लीजिए ये रे इस टाइप से आती तो ये रे कैसी कहलाती, देखिए मैंने एरो बना रखा, मतलब इधर से इधर, तो ये कैसी कहलाती, कन्वर्जिंग रे कहलाती, ठीक है। और अगर मैं लास्ट वाली आपको बना के बताता हूँ, अगर रे ऐसी आती इस टाइप से ये, तो ये क्या होती, यहाँ से यहाँ जा रही है और आपस में कैसी है ये, तो ये है पैरेलल रे। कैसी है, पैरेलल रे है। क्लियर? तो I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी जो मैंने अभी तक बताई है, ठीक है। तो सिंपल सा है, कोई ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। सिंपल सिंपल सी समझना, light क्या होगी, एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है जो क्या किसी चीज़ को हमको देखने के काम में आती है। luminous object क्या होता है, इस बात खुद का light होता है, नॉन ल्यूमिनस खुद का light नहीं होता है। रे क्या होती है, जो स्ट्रेट लाइन में light ट्रेवल करती है और उसका कितना होता है, उसका जो पाथ होता है उसी को हम रे बोलते हैं। Then beam of light, तो वो ग्रुप ऑफ रे होगी। क्लियर है? अगर मैं यहाँ पर देखूँ light की कुछ प्रॉपर्टी, तो light की प्रॉपर्टी क्या हो जाएगी, तो एक इसकी स्पीड होती है, है ना, स्पीड ऑफ light. तो light कितनी स्पीड से चलती है, तो वो चलती है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, ठीक है। या अप्रो या किसके इक्वल हो जाएगी ये, तो three zero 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 zero, और मीटर को मैं किलोमीटर में बदल देता हूँ, तो तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड चलती है light. मतलब एक सेकेंड में कितनी चल रही है, तीन लाख किलोमीटर। ये एक सेकेंड हुआ और light यहाँ से तीन लाख किलोमीटर दूर चली गई। इसीलिए आपको अभी घर पर आपको यूट्यूब पर ये वीडियो दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि light का ही यूज़ करते हैं हम आजकल सब दूर डाटा को सेंड करने के लिए। तो वीडियो भी सेंड आपका light के थ्रू हो रहा है, इसीलिए इतनी जल्दी हो रहा है। मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ और आपको घर पर वो मिल रहा है वीडियो। क्लियर है? स्पीड ऑफ light किस में है? इन वैक्यूम में। वैक्यूम या हम क्या बोल सकते हैं, फ्री स्पेस। वैक्यूम या फ्री स्पेस। वैक्यूम मतलब जहाँ पर कुछ नहीं है, ठीक है, एयर भी नहीं है, उसको हम वैक्यूम बोलते हैं, फ्री स्पेस। तो वहाँ स्पीड ऑफ light कितनी होगी, तो वो होगी इसके अंदर थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। अब एक चीज़ है यहाँ पर क्लियर करना, जो light है ये स्ट्रेट लाइन में चलती है, मैंने बताया, ठीक है, न्यूटन्स ने हमको बताया था। बाद में क्या हुआ, ये वाली थ्योरी फेल हो गई थी और light हमने देखा कि light स्ट्रेट लाइन में भी चलता है और वो डिफ्लेक्ट भी होता है, ठीक है। वो हाइजन ने हमको बताया था, जो हमको ग्रेटर क्लासेस वगैरह में पढ़ना है, तो light स्ट्रेट लाइन में ज़रूरी नहीं चलता है, ठीक है। जिससे अगर मैं यहाँ पर ये रखूँ तो पीछे जो इसकी परछाई बनेगी, जो शेडो बनेगी, वो शेडो क्या होना चाहिए, तो शेडो यहाँ तक बनना चाहिए, पर शेडो हमारी यहाँ तक बनती है, जैसे मैं आपको बताता हूँ, ये यहाँ पर मार्कर रखा है और इधर से light ray आ रही है, ठीक है, और यहाँ ये स्क्रीन है, तो पीछे कहाँ तक अपने को शेडो दिखाई देती है इसकी, यहाँ पे इसकी परछाई या शेडो यहाँ तक दिखाई देती है। कि ऑब्जेक्ट इतना बड़ा था तो परछाई छोटी क्यों बनी, शेडो छोटी क्यों बनी, क्योंकि यहाँ से light क्या हो गई है, डिफ्लेक्ट हो गई है, तो इस एजेस से टकरा के इसका डिफ्रेक्शन हो गया। इसी फिनोमेना को हम डिफ्रेक्शन बोलते हैं। तो ये हायर क्लासेस वगैरह में आप पढ़ोगे, ठीक है, उसमें अगर साइंस लोगे तो। तो सिंपल सा ये सारी चीज़ें क्लियर होगी। अब हम इसके आगे बढ़ते हैं तो क्या देखेंगे, तो हम देखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट फिनोमिना रिफ्लेक्शन। तो सबसे पहले हमको समझना है रिफ्लेक्शन होता क्या है, what is reflection. What is reflection. अगर हम रिफ्लेक्शन की बात करते हैं तो रिफ्लेक्शन क्या है, तो रिफ्लेक्शन एक फिनोमिना है, एक घटना है जिसमें क्या होती है, light ray बाउंस बैक करती है at any surface in the same medium, ठीक है। मतलब क्या होगा, अगर मैं यहाँ पे बनाता हूँ, ये हमारा सरफेस हो गया, यहाँ पे ये light ray इस टाइप से इंसिडेंट कर रही है, ठीक है। अच्छा, light ray को बताने का तरीका क्या है, तो आप सभी को समझ में आ गया। एक सिंपल सी लाइन खींच के हम बनाएंगे और एरो जरूर बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इंसिडेंट कर रही है सरफेस पे, ये क्या है, एक सरफेस है, तो सरफेस पे क्या कर रही है, ये light ray इंसिडेंट कर रही है, इसलिए इसका नाम क्या रखेंगे हम, इंसिडेंट ray, ठीक है। अब जब इस पर टकराएगी तो क्या होगा, यहाँ पर जिस पॉइंट पे टकरा रही है या इंसिडेंट कर रही है, वहाँ से light ray वापस से क्या होती है, रिफ्लेक्ट करती है। तो यहाँ से इस टाइप से ये रिफ्लेक्ट करेगी, तो इस ray को हम क्या बोल देंगे, रिफ्लेक्टेड ray, है ना, क्योंकि यहाँ से टकरा के वापस गई, बाउंस बैक करा इसने। जो यहाँ पॉइंट है, इस पॉइंट से अगर हम यहाँ पे नॉर्मल ड्रॉ करेंगे तो नॉर्मल हमारा ये हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पे नॉर्मल की अगर हम बात करें किसी भी सरफेस से, तो नॉर्मल क्या होता है, तो देखिए ये हमारा सरफेस है, ठीक है, तो नॉर्मल क्या होगा, तो नॉर्मल ये हो गया। सभी तरफ से क्या दिखना चाहिए, 90 डिग्री का एंगल बनाना चाहिए, तो उस लाइन को हम क्या बोलेंगे, नॉर्मल बोलेंगे, या इसके परपेंडिकुलर होगी, ठीक है। तो समझना, अगर ये ऐसी है तो आपको परपेंडिकुलर दिखाई दे रही है, लेकिन साइड से देखिए ये कुछ एंगल बना रही है, तो ऐसे रहना चाहिए कि सभी दूर से कैसी हो, इसके 90 डिग्री का एंगल बनाए, तो मतलब इसके नॉर्मल है, तो ये इसके नॉर्मल हो गई, ठीक है।
अब यहाँ पे फर्स्ट क्या होगा, इंसिडेंट ray, मैं पी क्यू से बता देता हूँ, ये इंसिडेंट ray हो गई, क्यू आर से क्या हो जाएगी, तो ये रिफ्लेक्टेड ray हो जाएगी, ठीक है। और अगर मैं बात करूँगा यहाँ पे इसको एन से बता देता हूँ तो क्यू एन क्या हो जाएगा, हमारा नॉर्मल हो जाएगा। देन अगर मैं बात करूँगा इसके अंदर angle between normal and incident ray, तो उस एंगल को हम क्या बोलते हैं, तो एंगल आई से मैं बताता हूँ। और एंगल आई क्या होता है, तो वो होता है इंसिडेंट एंगल या एंगल ऑफ इंसिडेंट। और angle between the reflected ray and normal वो क्या होगा, तो वो होगा रिफ्लेक्टेड एंगल या एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। क्लियर है? तो ये चीज़ें भी आपको से ना क्लियर होना है। किससे बताते हैं, स्मॉल are से हम बताते हैं, ठीक है। तो दो तीन चीज़ें आपको क्लियर हुई। जो लाइट रे इंसिडेंट करेगी, मतलब टकराएगी सरफेस पे आके, वो क्या होगी, वो होगी इंसिडेंट ray. जो लाइट रे वहाँ से रिफ्लेक्ट होके वापस जाएगी, टकरा के वापस आ रही है, वो रिफ्लेक्टेड ray. आप जब बॉल फेंकते हैं तो बॉल जाती है तो वो इंसिडेंट ray, और बॉल टकरा के वापस आई तो वो क्या है, रिफ्लेक्टेड ray. देन जो पॉइंट पे वो टकरा के वापस आ रही है उसी पॉइंट पे हम नॉर्मल ड्रॉ करते हैं ना, जो परपेंडिकुलर होता है सरफेस की। Angle between the normal incident ray is called incident angle या angle of incident. Second, angle between normal and reflected ray is called reflected angle या एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। इतनी चीज़ें क्लियर है। तो अब हम पढ़ेंगे इसके अंदर, इसके अंदर पढ़ेंगे हम laws of reflection. Laws of reflection क्या है, तो इसको अच्छे तरीके से समझना। देखो, फिनोमिना है एक रिफ्लेक्शन जिसमें क्या होती है, एक इंसिडेंट ray टकरा के वापस चली जाती है रिफ्लेक्टेड ray के फॉर्म, ठीक है। तो हम बोलते हैं वहाँ रिफ्लेक्शन हुआ। पर अगर हम बोलेंगे कि रिफ्लेक्शन कम मानेंगे हम, ठीक है, मतलब कोई बोले रिफ्लेक्शन कैसे इम्प्रूव करो, तो दो लॉ आपको इसके याद होना चाहिए। फर्स्ट वाला लॉ क्या बोलता है यहाँ पे, तो वो क्या बोलता है, एंगल ऑफ इंसिडेंट किसके इक्वल होना चाहिए, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के, ठीक है। एंगल ऑफ इंसिडेंट किसके होना चाहिए, angle of incident is equal to angle of reflection. मतलब एंगल आई किसके होना चाहिए, एंगल आर के। क्लियर है? तो फर्स्ट चीज़ क्या याद रखना है, जो एंगल आई है एंगल आर के इक्वल होना चाहिए। अगर रे ऐसी आ रही है तो वो उतना ही एंगल बना के नॉर्मल से निकलेगी जितना एंगल बना के वो नॉर्मल से आ रही है, ठीक है। सेकेंड हमको क्या ध्यान रखना है, तो सेकेंड जो हमारी इंसिडेंट ray है, कौन सी रे है, इंसिडेंट ray, जो हमारी रिफ्लेक्टेड ray है और जो क्या है नॉर्मल है, है ना, एट दी स्ट्राइकिंग पॉइंट, मतलब जहाँ पे क्या है ये लाइट रे स्ट्राइक हो रही है दोनों, ठीक है, तो उस पर जो नॉर्मल है, तो ये तीनों क्या होना चाहिए, are in lie lie same plane. किसमें लाई करना चाहिए, सेम प्लेन में लाई करना चाहिए। अब प्लेन क्या है यहाँ पे समझना, जैसे इस टाइप से बोर्ड है, ये भी एक टाइप का प्लेन है, ठीक है, जिसमें टू डी होता है, एक्स और वाई डायरेक्शन होती है। जैसे ये है तो ये क्या हो गया, एक प्लेन है, ठीक है। अगर ऐसा रखूँगा तो ये भी एक प्लेन है, अगर ऐसा रखूँगा तो ये भी एक प्लेन है, ठीक है। तो कैसा होना चाहिए, तो इंसिडेंट रे मान लीजिए ऐसी यहाँ से ये इंसिडेंट रे आ रही है, ठीक है, है ना, और रिफ्लेक्टेड रे ये इस टाइप से जा रही है। तो नॉर्मल कैसा होना चाहिए, तो नॉर्मल ऐसा होना चाहिए। तो देखिए तीनों क्या है, एक ही प्लेन में है, ये इस टाइप से। अगर ये इंसिडेंट रे ऐसी आ रही है, ठीक है, और रिफ्लेक्टेड रे अगर ऐसी जा रही है, ठीक है, तो देखिए अब ये दोनों तो एक प्लेन में है, पर ये अलग प्लेन में चली गई ना, ठीक है, ये ऐसे मिली नहीं रही। तो क्या होना चाहिए, ये तीनों कैसी होना चाहिए, सेम प्लेन में लाई करनी चाहिए, ठीक है, ऐसी या ऐसी, इंसिडेंट रे आ रही, रिफ्लेक्टेड रे आ रही, और नॉर्मल तीनों क्या होना चाहिए, सेम प्लेन में होना चाहिए। अगर सेम प्लेन में नहीं होगी तो क्या होगा, वहाँ पर रिफ्लेक्शन नहीं होगा। तो ये दो लॉ को फॉलो करना चाहिए, तो हम बोलेंगे कि वहाँ पर रिफ्लेक्शन होता है। अगर आपको कोई बोले कि रिफ्लेक्शन हो रहा है या नहीं हो रहा है, प्रूव करके बताओ, तो आप ये दो चीज़ ध्यान रखना, angle of I equal to angle of R होना चाहिए, और सेकंड क्या होना चाहिए इसके अंदर, तो इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल जहाँ स्ट्राइक कर रही है वो तीनों रे किस प्लेन में होना चाहिए, तो सेम प्लेन में लाई करना चाहिए। क्लियर। अब अगर हम इसके अंदर देखेंगे तो अगर हम बात करते हैं कि इसकी रिफ्लेक्शन कब होता है, तो मैंने आपको जैसे स्टार्टिंग में बताया था कि ये प्लेन मिरर है, इसमें रिफ्लेक्शन हो रहा है इसीलिए आप आपको देख पा रहे हैं, पर इसमें रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा है इसलिए आप आपको देख नहीं पा रहे। इसमें कितना हो रहा है, 99.9% रिफ्लेक्शन हो रहा है, इसलिए देख पा रहे हैं। जो रे आ रही है आपसे टकरा के वो वापस जा रही है तो आप देख पा रहे हो, पर इसमें क्या है, रिफ्लेक्शन नहीं हो पा रहा है, 0% ही रिफ्लेक्शन हो पा रहा है। अगर मैं इसकी बात करूंगा तो इसमें रिफ्लेक्शन कुछ 20 टू 30% हो पा रहा है, इसलिए हल्का हल्का सा हमको चेहरा भी इसके अंदर दिखाई देता है, पर एकदम क्लियर दिखाई नहीं देता है। तो दो टाइप के रिफ्लेक्शन होते हैं, फर्स्ट वन इज रेगुलर और second one is irregular. Regular reflection में क्या होता है, पॉलिश्ड सरफेस होता है। जैसे ये आपका जो मिरर है ये पॉलिश सरफेस है, इस पर जब लाइट रे आएगी तो मैं आपको बताता हूँ, जब लाइट रे आएगी इस टाइप से तो ये पैरेलल लाइट रे आ रही है, तो जब light ray आती है और रिफ्लेक्शन हो रहा है तो जितने एंगल से आएगी उतने एंगल से जाएगी। जैसे यहाँ से तो इतने एंगल से जा रही है, ये यहाँ से उतने एंगल से जाएगी और ये यहाँ से उतने एंगल से जाएगी। तो तीनों पैरेलल आई थी और तीनों पैरेलल यहाँ से जा रही है। तो यहाँ पे क्या होगा, आपको इसके अंदर चेहरा दिखाई देगा क्योंकि पूरी पॉलिश सरफेस है, तो यहाँ रेगुलर रिफ्लेक्शन हो रहा है। बट इरेगुलर के केस में क्या होगा, तो इरेगुलर के केस में सरफेस कुछ ऐसा है, जैसे कॉपी आपको दिखाई दे रही है, मैंने जो कॉपी दिखाई तो ये रेगुलर शेप है, इसको जूम करके देखेंगे, अभी तो प्लेन दिखाई दे रहा है, पर जब जूम करके देखेंगे तो ये इस टाइप से दिखाई देगा, माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो। तो light ray अगर यहाँ टकरा रही है, एक एक यहाँ टकरा रही है और एक light ray यहाँ टकरा रही है, तीनों पैरेलल है। बट यहाँ पे देखना, इसके लिए नॉर्मल ड्रॉ करूँगा तो ये ऐसी जाएगी, इसके लिए करूँगा तो ये ऐसी जाएगी, इसके लिए ड्रॉ करूँगा तो ये ऐसी जाएगी। तो देखिए आ तो तीनों पैरेलल रही थी, पर जा कैसी रही है, तो पैरेलल नहीं है वो। तो वहाँ हमको क्या है, वो इरेगुलर सरफेस है, मतलब रफ सरफेस है, इसलिए वहाँ पे क्या होगा, इरेगुलर रिफ्लेक्शन। और जहाँ इरेगुलर रिफ्लेक्शन होगा वहाँ हमको हमारा चेहरा दिखाई नहीं देगा। इसलिए आपको दीवार वगैरह में चेहरा नहीं दिखाई देता है, आपको बुक वगैरह में चेहरा नहीं दिखाई देगा, आपको बोर्ड में भी चेहरा नहीं दिखाई देगा, बट आपको मिरर में या जो पॉलिश सरफेस है उसमें चेहरा आपको दिखाई देगा। इसे स्टील वगैरह में भी दिखाई देता है हल्का हल्का, तो वहाँ रिफ्लेक्शन होता है थर्टी टू फोर्टी परसेंट इस कारण से। और सिल्वर बहुत बढ़िया रिफ्लेक्टेड मटेरियल होता है, ठीक है। अगर सिल्वर की हम कोटिंग कर देंगे तो वो हंड्रेड परसेंट रिफ्लेक्ट कर देता है, मतलब नाइन्टी नाइन परसेंट तो रिफ्लेक्ट करता है light, ठीक है। अब मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में और हम इसको आगे बढ़ाएंगे। अभी रिफ्लेक्शन के बाद हम नेक्स्ट देखेंगे इसके अंदर इमेज और इमेज फॉर्मेशंस वगैरह कैसे होती है और डेफिनेशन ऑफ स्फेरिकल मिरर्स से अपन कुछ डेफिनेशंस वगैरह नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो जब तक अपना ध्यान रखिए और बच्चों को ये ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने जो फ्रेंड्स वगैरह है, ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल सके। धन्यवाद, जय हिंद।